हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे वन ट्राइज एन ओ लेवल। सबसे पहले हम इसके कैरेक्टर्स की बात कर लेते हैं। यहाँ पर है secretary of the examination board और governor of H M prison. पहले मैं इन दोनों की बात करूँगी। जैसे स्टोरी शुरू होती है तो secretary of the examination board को कॉल आता है governor of H M prison से कि भाई जो ये हमारे यहाँ पर एक प्रिजनर है, उसका नाम है जेम्स रॉड्रिक इवांस, वो एक एग्ज़ाम देना चाहता है जर्मन o लेवल में, तो क्या वो दे सकता है? Secretary of the examination board बोलता है ठीक है दे सकता है, मगर वो उससे पूछता है कि कहीं वो वॉयलेंट वगैरह तो नहीं है? वो कहता नहीं नहीं वॉयलेंट नहीं, बहुत आ, अच्छा है, इंटरटेनिंग है, इनफैक्ट वॉयलेंट उसके वॉयलेंस का तो कोई रिकॉर्ड नहीं है, प्लीजेंट है, वॉयलेंस का उल्टा आप ध्यान रखेंगे, प्लीजेंट है बहुत ज़्यादा वो ध्यान रखिएगा, वो प्लीजेंट है। और जो क्रिसमस वगैरह होता है कई बार उस पर तो वो जो है इमिटेशन वगैरह भी करता है, तो बहुत अच्छा इंसान है। तो सेक्रेटरी ऑफ the examination board कहते हैं ठीक है भाई करवा देंगे उसके एग्जाम, कोई इशू नहीं है, अम, अम, एक रूम आप आपको अरेंज करना पड़ेगा। वो कहता है ठीक है, उसका अपना सेल है, वो एग्ज़ाम दे देगा। यहाँ पर ये कॉल, ये दो, ये इंपॉर्टेंस है secretary of the examination board का, इससे ज़्यादा इनका कोई हमें आ, इनका कोई रोल नहीं है। गवर्नर जो है वो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, क्योंकि क्वेश्चन है जैसे मैंने बताया गुड फॉर गीगल का गवर्नर इनको कहा गया है, good for giggle gullible governor. तो जो गवर्नर है इनका कैरेक्टर समझ लेते हैं पहले हम। गवर्नर जो है एच एम प्रिजन के हेड हैं, और ये जो है इवांस से बहुत ज़्यादा परेशान है। इवांस, क्योंकि उसे इवांस द ब्रेक कहा जाता है। इवांस द ब्रेक क्यों कहा जाता है उसको? क्योंकि उसे तीन बार जेल तोड़कर भाग गया है। तो वो सोचते वो सोचते हैं कि अब भाई मैं इसको अपने प्रिजन में मैं रखूँगा और मैं इसको भागने नहीं दूंगा। मगर गवर्नर का जो है एक ह्यूमन साइड भी है, वो सॉफ्ट हार्टेड है। वो सोचते हैं ठीक है प्रिजनर्स को भी जो है अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए पढ़ने की। हालांकि ये जो पूरा स्टोरी है ये दो थीम पर, ये दो चीज़ों पर बात कर रहा है। तो उसमें से एक जो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, should prisoner be given opportunity to study to get education, तो वो आ, हम बोलते हैं हाँ बिल्कुल देना चाहिए, प्रिजनर को भी एजुकेशन का अपॉर्चुनिटी देना चाहिए। दूसरा जो है कन्वेंशनल थिंकिंग और out of box thinking. Conventional thinking किसकी है? कन्वेंशनल थिंकिंग है गवर्नर की, मिस्टर जैक्सन की और मिस्टर स्टेफन्स की। कन्वेंशनल थिंकिंग क्या है? मिस्टर जैक्सन प्रिजन ऑफिसर है, ये सीनियर प्रिजन ऑफिसर है, mister Stephens junior prison officer है। तो जैसा कि पुलिस वाले सोचते हैं बिल्कुल कन्वेंशनल वे में कि भाई एक आदमी भागने के लिए क्या कर सकता है, जेल तोड़ेगा, किसी को किसी के ऊपर गन पॉइंट करेगा, ऐसे भाग जाएगा। तो इस तरह से ये लोग सोचते हैं किस किस चीज़ से वो नुकसान पहुंचा सकता है, नेल फाइलर से, ब्लेड से, तो इसी तरह से लोग सोचते हैं। हालांकि ये लोग भी बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, मगर फिर भी जेम्स इवांस जो है वो उसका जो थिंकिंग है that is out of box thinking. वो बिल्कुल इन लोगों की थिंकिंग को समझ जाता है, इनके सॉफ्ट हार्टेड नेचर को समझ जाता है। जैक्सन जो है प्रिजन ऑफिसर हैं और सॉफ्ट हार्टेड हैं, इनके सॉफ्ट हार्ट को समझ जाता है और उसका फ़ायदा उठाता है। रेवरेंड एस मैकलीरी जो हैं, ये इनको ड्यूटी मिली है इन्विजिलेशन की।
इवांस का जो एग्ज़ाम है उसके अंदर इनको इन्विजिलेशन करना है। तो इनको इन्विजिलेशन की ड्यूटी मिली है। मिस्टर कार्टर डिटेक्टिव सुपरिटेंडेंट है, मिस्टर बेल है डिटेक्टिव चीफ इंस्पेक्टर। तो जैसे ही स्टोरी शुरू होती है तो इसमें हम देखते हैं कि इवांस जो है उनके टीचर, उसके टीचर मिलने आते हैं। अब ये इवांस के जो टीचर हैं एक्चुअली ये बंदा जो है ये एक टेक्निकल कॉलेज से आया है, मगर ये वो नहीं है जो उसका असली टीचर है। असली टीचर को ये किडनैप कर लेते हैं और ये दूसरा जो इवान का, इवांस का एक फ्रेंड है वो यहाँ पर उसका टीचर बन करके आ जाता है। तो इवान सारी चीज़ें प्लान आउट करता है। वो क्या सोच, वो क्या करता है, ये जो असली ट्यूटर होता है इसको ये लोग किडनैप कर लेते हैं और एक नकली टीचर आता है और ये लोग पूरा प्लान करते हैं कि किस किस तरह से लोग इसका भागने का, इसको भगाएंगे, जेल तोड़ तोड़ करके भागेगा, प्रिजन ब्रेक करेगा। तो पूरा जितना टाइम इसका ट्यूशन चलता है वो थोड़ा बहुत जर्मन सीखता है, बाकी तो वो यही प्लान करता रहता है कि कैसे क्या भागना है। अब हम देखते हैं इवांस जो है बहुत स्मार्ट बनता है। इसने क्या किया, जब ये जो secretary of the examination board हैं ये जब फॉर्म्स वगैरह भेजते हैं तो इवांस पूरा फॉर्म बहुत अच्छे से पढ़ लेता है और उसको पता चल जाता है कि जो रेवरेंड एस मैकलीरी हैं ये एग्ज़ाम लेने के लिए आने वाले हैं। तो ये अपने ट्यूटर के थ्रू, ये अपने ट्यूटर के थ्रू इन्फॉर्म कर देता है बाहर की जो ये बंदा है रेवरेंड एस मैकलीरी, इसका ये ये एड्रेस है, ये एग्ज़ाम लेने आने वाला है। तो ये लोग इस तरह से प्लान करते हैं कि जैसे कि इन्होंने उस जर्मन ट्यूटर को इन्होंने किडनैप किया था, वैसे ही जैसे एग्ज़ाम शुरू होने वाली होती है, जैसे वो निकलने ही वाला होता है रेवरेंड एस मैकलेरी, तब इसको ये किडनैप कर लेते हैं और इसको अपने उसके ही अपार्टमेंट में बांध देते हैं और रेवरेंड एस मैकलेरी की जगह पर दूसरा इसका जो दोस्त है, इवांस का जो दोस्त है, वो इन्विजिलेटर बनकर आ जाता है, क्योंकि इवांस को पता है कि ये लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा शक मेरे ऊपर करेंगे, इन्विजिलेटर के ऊपर तो ये शक करने वाले नहीं है। तो एग्ज़ाम शुरू होने वाली है, आठ बज के पंद्रह मिनट पर रेवरेंड एस मैकलेरी निकलने वाले थे, उन्हें किडनैप कर लिया, उन्हें घर में बंद कर दिया इन लोगों ने। अब यहाँ पर रेवरेंड एस मैकलेरी बनकर ये आदमी आ गया है, इसको हम रेवरेंड एस मैकलेरी बोलेंगे। मैकलेरी आ जाता है। मिस्टर जैक्सन जो है इसको ये लेकर के आते हैं, तीन गेट है, तीनों गेट को क्रॉस करके लॉक वॉक करके अच्छे से बिल्कुल सेफ्टी सिक्योरिटी इंश्योर करके ये लेकर आते हैं इसको। तभी गवर्नर के दिमाग में एक डाउट आता है, ये सोचते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि गलती से ये जो रेवरेंड एस मैकलेरी पुअर फेल हुए बेचारा, ये कहीं पेपर नाइफ वगैरह ले आया हो जिसका फ़ायदा उठा ले इवांस। तो वो वो उसको बोलते हैं जैक्सन को कि जा कर के आप ये प्रिजन ऑफिसर्स को बोलते हैं कि जा कर के आप चेक करो, देखो कि कहीं ये ऐसा कुछ लेकर के तो नहीं आया। तो जो प्रिजन ऑफिसर्स हैं इसको चेक करते हैं ऊपर से लेकर के नीचे तक, और वही जो मैंने आपको बताया कन्वेंशनल मेथड वाला बात, तो कपड़े पूरे चेक करते हैं, इनको थोड़ा सा कुछ हार्ड सा लगता है तो वो स्पेक्टिकल्स होते हैं, तो उनको कुछ नहीं मिलता, सिर्फ पेपर नाइफ मिलता है और एक रबर ट्यूब मिलता है। तो वो लेकर के वो सोचते ठीक है ये रबर ट्यूब थोड़ा सा उनको डाउट क्रिएट करता है कि रबर ट्यूब क्यों लिया है उसने। तो बताता है उसको पाइल्स का प्रॉब्लम है, इसलिए रबर ट्यूब उसको बैठने के लिए चाहिए। तो अब ये उसको अंदर जाने देते हैं, इनको तो डाउट पूरा इवांस के ऊपर है। एग्ज़ाम शुरू होती है और स्टेफन जो है इसको ड्यूटी मिलती है जूनियर प्रिजन ऑफिसर को कि तुम ये इसके इवांस के सामने ही बैठना। तो एग्ज़ाम बस शुरू होने ही वाली होती है और जैसे ही एग्जामिनेशन शुरू होने वाली होती है, यहाँ पर ये जो स्टेफन आकर बैठ जाता है उसके सामने, तो इसको बहुत इरिटेशन होती है इवांस को, और वो कहता है कि तुम थोड़ा बाहर बैठ जाओ, सेल के बाहर बैठ जाओ, यदि तुम ऐसे मेरे सिर के ऊपर बैठे रहोगे तो मैं कैसे एग्ज़ाम लिख पाऊँगा। तो गवर्नर को कॉल किया जाता है, गवर्नर भी सोचता है कि हम थोड़ा सा ओवरडू कर रहे हैं चीज़ों को, ज़्यादा ही कुछ कर रहे हैं बेचारे के साथ, तो ठीक है इसको बाहर बैठा दो। और उसको बोलते हैं तुम एक एक मिनट में पीप होल में से झाँक करके देखना कहीं कुछ गड़बड़ तो नहीं कर रहा। अभी जो इवांस का दोस्त है ये आ, ये जो है पूरा ऊपर से लेकर के नीचे तक सारी चीज़ें दो दो पहन करके आया है, कोट कोट पहन करके आया है दो, पूरा दो दो चीज़ें पहन करके आया है, चश्मा भी दो लेकर के आता है ये। तो क्या होता है, जो एक एक मिनट का इंटरवल होता है इस दौरान ये धीरे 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 करके अपने कपड़े हैं ये निकाल निकाल कर उसको देता रहता है और ये पहनता रहता है। और ये जो रबर ट्यूब है इसके अंदर ये पिक का ब्लड लेकर के आता है, पिक का ब्लड लेकर के आता है ये, और ये पिक का ब्लड लेकर के आता है किन किन किनलिंगटन नाम का एक प्लेस है वहाँ से। और ये पिक का ब्लड जो है वो क्लॉट हो जाता है, तो उसमें ये जो है ह्यूमन ब्लड भी मिलाते हैं और ये ट्राइसोडियम साइट्रेट भी मिलाते हैं ताकि वो पिक का जो ब्लड है बिल्कुल ह्यूमन ब्लड की तरह दिखे। तो जैसे कि आपने पूरा चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको ये आपको लग रहा होगा कि जो बंदा बाहर जाता है वो इवांस है, मगर नहीं, ये मैकलीरी और इवांस दोनों मिले हुए हैं। इवांस जो है मैकलीरी के सारे कपड़े पहन लेता है और जैसे एग्जामिनेशन चल रही है उस दौरान ये कपड़े बदलते जाते हैं और स्टीफन भी थोड़ा सा फिर लीनियंट हो जाता है, फिर वो दो दो मिनट के इंटरवल में पीप करके देखता है। और उसी दौरान एक चीज़ और होती है कि ये जो है इवांस इवांस के रुकने का कुछ अरेंजमेंट नहीं हो पाता है। तो लास्ट मोमेंट पे इसके रुकने का अरेंजमेंट होता है और वो जो है अब इनको बताएँ कैसे, बाहर में इनके दोस्त लोग सारा अरेंजमेंट करते हैं इसके रुकने का होटल में, तो इस चीज़ को बताएँ कैसे। तो ये एग्जामिनेशन बोर्ड से कॉल करते हैं, एक्चुअली एग्जामिनेशन बोर्ड से कॉल नहीं करते हैं, ये ऐसे बोलते हैं कि हम एग्जामिनेशन बोर्ड से कॉल कर रहे हैं और ये बोलते हैं कि सर एक करेक्शन है जो ये हम लोग करना भूल गए, और वो करेक्शन ये जो है वो ये है कि आपको इसको गोल्डन एन पढ़ना है ना कि गोल्डन पढ़ना है। इसलिए जो फ्रेज हो जाएगा वो हो जाएगा zum goldenen Löwen, not zum golden लॉविन। और वो उसको रिपीट करता है और बताता है। और गवर्नर जो है उसको थोड़ा सा डाउट भी जाता है कि कहीं भाई ये कोई फेक कॉल तो नहीं है। तो वो उसको बहुत गौर से सुनता है। फिर उसने खुद ने सिक्स फॉर्म तक पढ़ी हुई है गवर्नर जर्मन तो वो बोलता है ठीक है मुझे भी समझ में आता है तो एग्रीमेंट ऑफ एडजेक्टिव्स के बारे में। और मैकलेरी का भी जो प्रोनाउंसिएशन है बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव होता है, तो उसको लगता है अरे वो कुछ ज़्यादा ही सोच रहा है और ऐसा तो कुछ नहीं है, सब कुछ स्मूथ ही जा रहा है। तभी उसके पास फिर फ़ोन आता है और मजिस्ट्रेट कोर्ट से फ़ोन आता है और उन्होंने क्या मांगा, एक प्रिजन when मांगी और कपल ऑफ प्रिजन ऑफिसर मांगे उसने। तब भी उसको एक मिनट के लिए लगता है गवर्नर को कि कहीं ये बुद्धू तो नहीं बना रहे, उसको बेवकूफ़ तो नहीं बना रहे, मगर वो सोचता है कि बहुत ज़्यादा सिली तरह से सोच रहा है वो, उसकी एग्जामिने उसका जो इमेजिनेशन है, उसका जो दिमाग है ख़राब हो रहा है इवांस की वजह वजह से। तो ऐसा सोच करके वो सोचता है मजिस्ट्रेट क्या करेगा भाई गाड़ी का, तो वो प्रिजन ऑफिस प्रिजन ऑफिसर्स और प्रिजन when भेज देता है। अब इवांस जो है पूरा ड्रेस व्रेस चेंज कर लेता है, एग्जामिनेशन ख़त्म हो जाती है, इसको पता चल जाता है कि भाई मुझे अब गोल्डन होटल में जाना है और गोल्डन होटल होटल भी कौन सी वाली है, तो ये जो उसको वो बताते हैं कि आपको राइट हैंड कॉर्नर में थ्री वन थ्री लिखना है और आपका जो सेंटर नंबर है टू सेवन वन, तो थ्री वन थ्री और टू सेवन वन को जब हम मिलाएंगे, three one three one three और two seven one two seven one को जब मिलाएंगे तो और यदि मैप पर देखेंगे तो जो लोकेशन बता रहा है गोल्डन लॉयन की, उस गोल्डन लॉयन होटल में इसको जाना है और वहाँ पर रुकना है। तो ये पूरा ड्रेस व्रेस चेंज कर लेते हैं और फिर जो एग्जामिनेशन ख़त्म हो जाती है तो उसके जस्ट थोड़ा सा पहले एक कॉल फिर आता है, स्टेफन को आता है कि तुम खुद जा करके मैकलेरी को बाहर तक छोड़ करके आना। मैकलेरी को बड़ी खुशी होती है कि अरे वाह मुझे मुझे कहा गया छोड़ने के लिए। मैकलेरी सॉरी स्टेफन को बड़ी खुशी होती है कि मुझे बोला है इन्होंने, जैक्सन को नहीं बोला, जबकि जैक्सन तो सीनियर प्रिजन ऑफिसर है। तो ये उन, उनको छोड़ करके आता है। हालांकि उसको इस टाइम पे एक छोटी सी चीज़ ऐसी लगती है, डाउट आता है कि ये जो है मैकलेरी कुछ दुबला पतला दुबला पतला सा लग रहा है, ये कोट जो है उसको नीचे हो गया है थोड़ा सा, नीज के नीचे तक आ रहा है। तब भी उसने उसका फेस वगैरह सब देखा था पहले भी, तो उसको लगा कि ठीक है फालतू में वो सोच रहा है। फिर वो कॉफ़ी पीने के लिए जाता है, तभी उसको एक, एक ऐसा लगता है कि एक बार जाकर के इवांस को वो देख लें। और वो जब जाता है इवांस को देखने के लिए तो वो देखता है कि एक आदमी जो है कुर्सी पर लेटा हुआ है और ब्लड उसके सिर से बह बह रहा है बहुत ज़्यादा ज़्यादा, और तब वो ज़ोर से आवाज़ लगाता है जैक्सन के लिए। और फिर पूरा जो आप समझ सकते हैं एक नॉर्मल सीन होता है प्रिजन में, फ़ोन को फ़ोन फ़ोन की घंटी बज रही है और इधर उधर लोग दौड़ रहे हैं। और यहाँ पे एक छोटा सा रोल आता है मिस्टर कार्टर का, जो कि डिटेक्टिव हैं। अब इन सबको यही लगता है कि इवांस जो है उसने मैकलेरी को अटैक किया, उसको इंजर किया है और वो भाग गया है। मगर यहाँ पर ये देखने वाली बात है कि वो मैकलेरी जो जाता है वो तो एक्चुअली वही इंसान है जो आया था। यहाँ पर ब्लड में खून में लथपथ जो आदमी पड़ा हुआ है वो इवांस है।
पूरा उसका चेहरा खून से सना हुआ है और ये इन दोनों का जो बॉडी है, पर्सनालिटी है इवांस का और वो जो आदमी आया था लगभग सेम है। तो ये लोग घबराहट में उसका चेहरा भी नहीं देख पाते हैं और खून में सना होना, होने की वजह से उनको क्लियरली समझ में भी नहीं आता है कि ये इवांस है या मैकलेरी है। तो ये मैकलेरी, इवांस को ही मैकलेरी समझते हैं और जो मिस्टर कार्टर है वो आते हैं और गवर्नर उनको बताते हैं कि भाई ऐसा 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 हो गया है और बाकी की इन्फॉर्मेशन इनको ही पता है, मैकलेरी को ही पता है। तो मैकलेरी बोलता है कि हाँ हाँ मुझे पता है, ये देखिए एक पेपर स्लिप दिखाता है उसको वो और बताता है कि इस स्लिप पर उन्होंने जो है ये स्लिप जो है पेस्ट कर रखी थी उन्होंने। ये देख लीजिए अभी पेज नंबर 84 पर इसके बारे में डिटेल दी है। वो बताता है कि ये ये जो है इन्होंने पेस्ट कर दी थी और फिर वो बताता है।